नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी और आप देख रहे हैं live bihar. बड़ी खबर गोपालगंज, थावे, मशरक, मढ़ौरा, छपरा और से लेकर पटना तक आने वाले उन यात्रियों के लिए है जो ट्रेन से यात्रा करना पसंद करते हैं, क्योंकि अब इन रास्तों से अब ट्रेन जो है रेलवे प्रशासन शुरू करने वाला है। तेरह जनवरी से इसकी शुरुआत होगी। गोरखपुर से ये ट्रेन पाटलिपुत्र तक चलेगी और पाटलिपुत्र से गोरखपुर वाया खैरा, मढ़ौरा, मशरक, थावे, गोपालगंज होते हुए ये ट्रेनें चलेंगी। तो बड़ी खबर है आपके लिए। चलिए एक नज़र डाल लेते हैं कि किन किन जगहों पर कितने बजे यह ट्रेन पहुंचेंगी और कौन कौन से वो स्टेशन है। सबसे पहले बात कर लेते हैं पटना से, यानी पटना से गोरखपुर यह ट्रेन कब जाएगी और किन किन स्टेशनों से होकर गुजरेगी। ट्रेन का नंबर है zero five zero seven nine Patliputra Gorakhpur विशेष गाड़ी तेरह जनवरी 2021 से इकतीस मार्च 2021 तक प्रत्येक सोमवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार एवं रविवार को पाटलिपुत्र से दो बजकर पचपन मिनट दोपहर में प्रस्थान करेगी। उसके बाद दीघा ब्रिज हाल्ट तीन बजे, पहलेजा घाट पंद्रह यानी कि तीन बजकर पंद्रह मिनट पर, परमानंदपुर तीन बजकर सैंतालीस मिनट दोपहर, उसके बाद नया गांव तीन बजकर छप्पन, शीतलपुर चार बजकर छः, दिघवारा से चार बजकर बाईस, अंबिका भवानी हॉल्ट से चार बजकर उनतीस, अवतार नगर से चार बजकर पैंतीस, पंचपटिया देवरिया हॉल्ट से चार बजकर इकतालीस, बड़ा गोपाल से चार बजकर छप्पन, डुमरी जुआरा से पाँच बजकर चार शाम को, गोल्डनगंज से पाँच बजकर ग्यारह, खैरा से पाँच बजकर पैंतालीस, मढ़ौरा से छः बजकर आठ, मशरक से छः बजकर तीस मिनट, यह शाम की समय हम आपको बता रहे हैं। दिघवा दुबौली से छः बजकर चौवन मिनट, गोपालगंज से सात बजकर अड़तीस, थावे से आठ बजकर पंद्रह, तुमकुही रोड से आठ बजकर तिरपन, दुधई से नौ बजकर छः, पडरौना से नौ बजकर तेईस, रामकोला से नौ बजकर चालीस मिनट, कप्तानगंज से दस बजकर पंद्रह तथा पिपराई से दस बजकर छत्तीस मिनट पर यह ट्रेन प्रस्थान करेगी और गोरखपुर में यह पहुंचेगी आपका ग्यारह बजकर पचास मिनट पर। तो ये थी पाटलिपुत्र से गोरखपुर जाने वाले स्टेशन, रास्तों और स्टेशनों के नाम, कहां पर कितने बजे रुकेगी। अब बात कर लेते हैं गोरखपुर से पाटलिपुत्र या किन किन और स्टेशनों से होकर गुजरेगी। स्टेशन तो वही रहेंगे, समय हम आपको बता देते हैं कि गोरखपुर से यह कब खुलेगी और कब कब कौन से स्टेशन पर पहुंचेगी। इस गाड़ी का नाम होगा और ट्रेन का नंबर है zero five zero eight zero Gorakhpur Pataliputra विशेष गाड़ी तेरह जनवरी 2021 से इकतीस मार्च 2021 तक यह चलेगी। प्रत्येक सोमवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार एवं रविवार को गोरखपुर से सुबह में, यानी कि एकदम सुबह का जो समय होता है तीन बजकर पैंतीस मिनट, उस समय यह चलेगी Gorakhpur से, उसके बाद पिपराइच चार बजकर पाँच, कप्तानगंज चार बजकर अट्ठाईस, रामकोला चार बजकर तिरपन, पडरौना पाँच बजकर बारह, दुदही पाँच बजकर तीस, तुमकुही रोड पाँच बजकर पैंतालीस, थावे छः बजकर पचपन, गोपालगंज से सात बजकर दस, दिघवा दुबौली से सात बजकर पचपन, मसरक से आठ बजकर बीस, मढ़ौरा से आठ बजकर अड़तालीस, खैरा से नौ बजकर चालीस, गोल्डनगंज से दस बजकर तैंतीस, डुमरी जुआरा से दस बजकर इकतालीस, बड़ा गोपाल से दस बजकर पचास, पंचपटिया देवरिया हॉल्ट से दस बजकर संतावन, अवतार नगर से ग्यारह बजकर तीन, अंबिका भवानी हॉल से ग्यारह बजकर नौ, दिघवारा से ग्यारह बजकर सोलह, सीतलपुर से ग्यारह बजकर चौबीस मिनट, नया गांव से ग्यारह बजकर पैंतीस, परमानंदपुर से ग्यारह बजकर तैंतालीस, पहलेजा घाट से बारह बजकर इकतीस मिनट तथा दीघा ब्रिज हॉल्ट से बारह बजकर चौवालीस मिनट पर यह ट्रेनें चलेंगी और पाटलिपुत्र में यह पहुंचेगी बारह बजकर तिरपन मिनट पर। तो ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे थे। तेरह जनवरी से यह ट्रेन चलेगी इकतीस मार्च तक। और इस ट्रेन के बारे में सबसे बड़ी बात यह है कि यह आरक्षित ट्रेन है, यानी आपको रिजर्वेशन कराना होगा इस ट्रेन में अगर आपको चढ़ना है तो। इस ट्रेन में कुल तेरह कोचें हैं, जिसमें एक जो है वह अनुकूलित कुर्सी यान है, दस द्वितीय श्रेणी के हैं और एस एल आर डी के दो कोच इसमें शामिल है। तो बड़ी खबर आपके लिए जो छब Patna से Gorakhpur जाना चाहते हैं और उस रास्ते में जो खैरा, मढ़ौरा, मसरक, थावे, गोपालगंज उतरना चाहते हैं, उनके लिए बड़ी खबर है, क्योंकि भाड़ा भी बस मालिकों ने काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया था। इसके बाद रेल यानी कि ट्रेन की जो डिमांड थी वो बढ़ गई थी। रेलवे प्रशासन इसकी शुरुआत अब कर दी है। स्लीपर का शायद भाड़ा अस्सी है, कंफर्म हम नहीं है। आप आईआरसीटीसी की वेबसाइट पर जाकर या जो उनका ऐप है उस पर जाकर चेक कर सकते हैं कि कितनी रुपए कहाँ का भाड़ा है। तो आपको रिजर्वेशन कराना होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो खुशी मनाइए, आपके एरिया में अब ट्रेन Patna से चलने लगेगी और अभी तक जो सुविधा आपको प्राप्त नहीं थी वो अब आपको बहुत जल्द प्राप्त होने वाली है। हालांकि यह इकतीस मार्च तक के लिए बनाई गई है, लेकिन हो सकता है कि इसका विस्तार आगे बढ़ा दिया जाए अगर सब कुछ सफल रहा तो। बने रहिए हमारे साथ, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। धन्यवाद।
एच एस Bihar अब बन गया है live bihar.